आयूरवेद समाधान में आपका स्वागत है। दोस्तो आप हमारे बेल आइकन को सबसे पहले प्रेस कर लीजिए, नोटिफिकेशन अगर आपको नहीं मिल पा रहे हैं और हमारे नए वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल न दोस्तो आजकल की भागदोड और तना भरी जिन्दगी का सीधा हसर हमारी आँख पर पढ़ रहा है। व्यस्त लाइफ स्टाइल के चलते आजकल के लोगों के पास ना तो समय पर खाना खाने का समय है और ना ही अपनी फिटनेस पर ध्यान देने का हज से ज़्यादा फोन, कम्प्यूटर, टैबलेट और टीवी का इस्तेमाल करना हमारी आँख को जल्दी जल्दी खराब कर रहा है। यही वज़े है कि आजकल युवाओं के साथ छोटे बच्चे भी चश्मा लगाए हुए नजर आते हैं। क्या आप जानते हैं कि बढ़ती उम्र के साथ हमारी आ आँखें भी खराब नहीं हों। सबसे पहले देख लेते हैं कि आपको आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए। सुबह सुबह उठकर दोस्तों मुह में पानी भरें और फिर ठंडा पानी अपनी आँखों पर मारें। ध्यान रहें आँखों पर पानी म बढ़ती और तनाव से मुक्ती मिलती है। अगला पैरों के तलवों पर सरसों के तेल से मालिश करने से आँखों को गजब का फायदा मिलता है। साथी नहने से पहले पैर के अंगुठे को सरसों के तेल में तर करने से भी आँखों को बहुत सारा लाब मिलता है। पालक हरी सबजियाँ और पत्यदार सबजियाँ और पीले फल खाएं बिटामिन A, बिटामिन C और बिटामिन E से भरपूर आहर आपके आखों के लिए बहुत अच्छे होते हैं रोजाना एक कच्चा आवला खाएं और ज्यादा से ज्यादा आप पानी पियें और क्या ना करें जरा देख लेते हैं आजकल बालों को रगने का ट्रेंड खूप चल रहा है भारी संख्या में लोग आजकल अपने बालों का कलर कर रहे हैं जबकि ऐसा बूल कर भी नहीं करना चाहिए कलर में कई ऐसे केमिकल्स होते हैं का सीधा हसर आपकी आँख पर पड़ता है कंप्यूटर के आगे बिना चश्मा लगाए बैटने से हमारी आँखों को काफी नुकसान होता है इसलिए जब भी सिस्टम पर बैठें हलकी ग्लास का चश्मा लगाएं रात के अंदेरे में कभी फौन का इस्तिमाल ना करें ज्यादा मिर्च मसाला, फास्ट फूड और दूशित खाने से परेज करना चाहिए अगर कोई बात सोचने से आपके अंदर नकारात्मक विचार आते हैं जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब लाइक और शेयर कीजिए आईरवेद समाधान क्योंकि आईरवेद समाधान है हर रोग करनेदान